चल्चत्र अभ्यान की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं हम तरक्की की राष्टे पर चलना चाथें हम किसान की स्हीं कोई जाठत नहीं बजएंगर चिने करंके कि हर्वर परिबार लिक घब कि अब हमारे करेकरटां का होसला बनाया है हमारे दल को सीजने का काम किया है ताकत दी है और आज से नहीं चौधी चलंग सिंगी के समय से आप बहुत बारीक किसे चुनाब को देख रहे हो और आजनीती को समझते है इसलिए मैं इसी कोई नई बात मेरे पास नहीं है जो मैं कह दू और आप सोचो कि हाँ यह नई बात हमने सुनी है वोई बाते हैं बस याद दिलानी पड़ती है हमारी जनता बहुत भली है और इसलिए कारकरताओं को उनके दर्वाजे खट-कटाने पड़ेंगे चुंकि जो लोग आज जिम्मेदारी के पद पे आपने बैठाए वो सवाल का जवाब नहीं देना चाहते हैं आप अपने मुद्दे की बात उनसे करने की कोशिश करेंगे और वो कहां हवाई मुद्दा लेके आ जाएंगे कि आपका ध्यान बटक जाए पता भी नहीं लग पाता लोग समझ नहीं पाते कि मैंने किस बात पे इनको वोट दी थी इतनी ताकत आपने दे दी जो मैं आप कह रहा हूं मैं आपको नहीं कह रहा है मैं प्रदेश की जनता को कह रहा हूं कि मुद्दफना का और सामली की जनता ने खास पौस है जब योगी जी यहां आए औ उन्होंने का गर्मी निकाल दूँगा आपने करारा जवाब दिया लेकिन फिर भी पहुमत की सरकार है मन न पड़ेगा कोई बीजीपी का नेता आप आपके पीच में आके ये नहीं कह सकता कि हमारे 254 विधायक रहेगे 255 आपने जिताए थे कोई पीजीपी का वरकर आपके बीचांके के हमारे खत्र में है कोई ये नहीं कह सकता कि हमें और ताकट दे दो ताकि हमें आपको नोख्री दे दे ये हमें और ताकट मिल जाती तो हम किसान के लिए काम करते गन्ने काभाव भी कोषित नहीं हुआ मैं आपसे पूछना चाहता हूँ और किसी काम में, दंदे में, उद्योग में, व्यापार में ऐसा कभी होता है कि जो उपज कर रहा है, जो अपना दान कर रहा है एक तरह से पैदावाल करके दे रहा है और उसे बताया जाए कि यह ले परची इस पे अभी हम कुछ लिखने को तयार नहीं है कब तुझे भुपतान मिलेगा, कुछ मालूम नहीं है और कितना मिलेगा, यह अभी तै नहीं है लेकिन अपना माल, आज ही आपको देना पड़ा कोई यहाँ व्यापारी है, जो ऐसे टर्मस पे कभी ट्रेड करेगा किसान पे निर्बर हो, यह छेत्र वो छेत्र है जो देश के सबसे संपन जिलों में मुदफनगर की गिंती होती क्यों होती थी, क्योंकि वो जो गाना है न पुराना, देश भक्ती का, मिरे देश की धर्ती वो जो उसके बोल है कि सोना उगलती दर्ती वो यहीं के लिए है उसे संके बुदफन अगर के खेतों की याद आती है या किसानों के जलवे की याद आती है मजदूरों की मेहनत की उनके पसीने की याद आती है जो कुछ भी आपने बनाया है और खाया है अपने बच्चों के परिवार पालन में आपने जो जुटाए हैं संसाधन वो आपके हैं आपके मेहनत के कारण है और आज अगर आप तुलना करोगे आपका कोई दोस्त नहीं लेकिन आज मुझे फनगर जिले की वो पहचान नहीं है सारी विवस्था हैं बदल गई और आप हिसाब लगाओ हिसाब नहीं लगाते हैं भूल जाते यह जो केंद्र मसरकार आई इससे पहले जो महाँ था आर्थिक तंगी के कारण इतना बड़ा मैंडेट जनता ने इनको दिया और जो जनता सुनना चाहती थी वो बात बेखूबी से आपको कहते जब छोटे व्यापारियों की मीटिन होती थी उन्हें कहा जाता था यह जो इन्टरनेट के माध्यम से विक्वारी हो रही है हम इसे बंद करेंगे यह जो फ्यूचर ट्रेडिंग होता है कमोडिटी का हम इसे बंद करेंगे ताकि छोटी दुकानदार की जो है कमाई भड़ सके आज कूछ चर्चा कर रहा है इस बात कि इन्होंने कहा था 2022 तक किसान की आयदुगनी हो जाएगी आज कूछ को चर्चा कर रहा है छे साल पहले आठ नवंबर को साम को आए और कहा दिया सारा पैसा जबत है नकदी पैसा नहीं चलेगा ब्रस्टाचार का खात्मा करने के लिए कले धन को वापिस लाने के लिए हमने यह कड़वे फैसले लिए छे साल बीद गए अभी आठ नवंबर बाइयों कब चली गई को चर्चा करी किसी नहीं कि छे साल पहले फैसला लिया तक क्या परिणाम निकले आज भी वह पुंजी लोटी नहीं है मंडियों मैं क्रैसक्ती जो 6 साल पहले थी वह आज नहीं है और आठ साल पहले और अब तक आंप हिसाब लगा लो आपके बीच क कोई आदमी ऐसा नहीं है जो बड़ा हो जिसकी आमदनी और आये रहने का तोर तोरी का बड़ा हो आमदनी आये बड़ी हो देश पिछण रहा है और अदानी जी है और नाम क्यालों दो-तिल लोग है दुनिया में जब कोई सूची बनती है कि सबसे अमीर लोग कौन है एक हजार दो हजार तीन हजार प्रतिशत उनके आयमदनी और आये में उनकी संपत्यों में उच्छाल है आप क्या मानते हो जिस विश्वास के साथ अधिकार के साथ इस सरकार में सरकार के अधिकारियों के साथ बैठके सरकार के मंत्रियों के साथ बैठके देश के पधान मंत् कि क्या आप में से कोई उस अधिकार के साथ अपने बीजेपी के किसी विधायक से भी सवाल पूछ सकता है नहीं पूछ पाने के नहीं पूछ पानों के क्योंकि एक डर्ग महलों बनाया गया सरकार बुल्डोजर से नहीं चल सकती सरकार के हर फैसले के पीछे पूर से स्थापित परंपराएं हैं लोगतांत्रिक परंपराएं हैं काईदे नियम हैं संविधान हैं कानून है और यह समय साबित हो गया जब लोग कह रहे थे नहीं नहीं सदस्ता नहीं जाती जब कोड का निर्णे आ जाता है तब सदस्ता अप और देखना है और जूट और नफरत की राजनिती करने वालों को जवाब देना है जो इस चुना में भी आके कहेंगे कि याद रखना 123। नहीं हम नहीं आद रखना चापने हिर से मागए बढ़ना चापने हैं यह मौगा बार भार किसी को मिलता नहीं है यह कि आपको वितिस्च मौ ग्ला है ऊंगी के कखतोली के जंता ने आपने क्या प्रतृर्टिक लिए इसलिए मैं आपके आगे अपनी बात रखेने आया हूं और आप भी पार्टी के विरिष्ट हो डारिकरता हो पुराने हो मैं आप से भी उम्मीद करता हूं कि औरों के दरवाजे तक खटखटा कर उनको समझाने का उनको याद दिलाने का प्रयास करोगे कि आखिक वोट अगर मिल जाएगी मैं पूछना चाह रहा हूं मैं तो मुख्यमंती से पूछना चाह रहा हूं कि पिसले वर्स अगर 26 सितंबर को गन्य का रेट हो सकता था अब यह चुनार के डर में घोशित नहीं कर रहे क्या यह सोचके नहीं कर रहे कि हमें रेट तो बढ़ाना नहीं है और अ नहीं करने की डिकलेर ना करो डिकलेर आने वाली पांट तारीक में जंता करेगी डिकलेर गन्य कभाव भी डिकलेर करतेगी इस नतीजेशें से जैन चौधरी बिज़ेपी के पक्स में मद्दान देके जो अगनीवीर गए हैं जिनका अगया रुको बैई चार साल बाद फैसला होगा तुम्हारा चार साल मेनद करो क्या उनकी नोकरी पक्की हो जाएगी उनकी केकी नोकरी पक्की नहीं होने वाली बीजीपी को बोड़ते कैं 37 लाख अभ्यारती गए अभी पैट की जो भरती हुई मैं भी जानता हूँ सवाल है एक अनार सो बिमार बेरुदगारी का आलम है लेकर कम से कम सरकारी छेतर में लोकरी निकलती है कुस्तो ब्यवस्ता सरकार की उनी चाहिए कुस्तो योजना सरकार की उनी चाहिए समय रहते हैं भरती पूर्ण हो जाए में तो यह मांग करता हूं कि कर पह द्रplant us Border करने मिफंद कि ने one कंध कि नौजवान की सुनदे वाली किसानों के लागे जुखने वाली मजदूरी और मेनत को समझने वाले अगर ऐसी सरकार बनाना जाते हो तो खतोली से शुरुआत कर दो उसका विगुल अगरे चुनाव तक दोज़ार चौबिश तक बसका रहे बहुत मेहनत की है और मेरे पीछे तो ऐसा लगा था मैं पीछे मुझे देखो उसने बड़ी इमारत पड़ी है सबने मेहनत की है सब के महनत से ही जीट पाएंगे हम किसान की बात करते हैं शुर्य कोई जात पात नहीं कोई पक्सपात नहीं आख से आख मिलाकर जिस तरह आज मैं आपको देख रहा हूं और आपको विश्वास देला रहा हूं आपके जीवन में सुधार लाने के लिए हम लोग समर्पित हैं और कल को चुनाव के बाद आप भी रहेंगे धन्यवार ऐसे बच्चों को ऐसे समाज की लोगों को बढ़ाएं और हमाया असी वाद धन्यवार जैन जब कर दो जिन्दा अबार